वाइट वैकम टू दी आने विडियो गाईज बीस्ट बोई प्री टीन टैड़स की सीरिस का सबसे फणी करेक्टर रहा है और एक ऐसा करेक्टर भी है जिसे टीन टैड़स को में डिस्ट्रोई नहीं किया गया है बल्की और बैतनी बना दिया गया है वो बीस्ट बोई जो हर वक्त मजाग ही करता रहता है सब को हसाने की कोशिच करता रहता है और बाकि उसकी बातों से नहीं हसते और उसका पूपड हो जाता है बट हम बहुत हसते हैं वह बीस्ट वोई जो इन टू होट चिक्स का मालिक है वैल आखिर में क्या कहने की कुशिच कर रहा हूं मेरा मोटिफ क्या है तो मैं बेसिकली यह कहना चाहता हूं एक सेगने क्या तुमने मेरे वीडियो को टैटल थमने नहीं देखा अरद जूंदा लाश है क्या वैल जोक्स आपाट तो ची हां ये वीडियो का टॉपिक मेरी बाकी वीडियो से जैसा ही अजीव है पता नहीं मेरे दुमाग में ऐसे क्यारत क्यों आते रहते हैं अब जो है सो है तो जी हां बीस्ट वोई आखिर इतना फणी क्यों है अब आई नो तुम लोग यह सोच रहे होगे कि अब आप पागड़ है क्या ये कुछ डिसकुशन कर नहीं बोलते हैं क्यों सही होना मैं तो आखिर हम क्यों उसके जोक पे हस जाते हैं बड़की उसका जोक उतना फणी नहीं भी होता है फिर भी हम हस जाते हैं हमें टाइटन जैसा रियक्ट करना चाहिए लेकिन हम कर रहे हैं उसका उल्टा या फिर कर तो बिल्कुल वैसा जो और वो है रिलेटिबल जी हाँ बीस्ट बोई के जो जोक्स होते हैं उनसे हम कही ना कही रिलेट कर पाते हैं जो हमारे दिमाग में बहुत फणी लगता है बट सामने वाले को फणी नहीं लगता और बैम वो एक लेम जोक होता है और बीस्ट बोई के वही लेम जोक्स के साथ हम रिलेट कर पाते हैं अब मैं सिर्फ बीस्ट बोई के जोक्स को टार्गेट नहीं कर रहा बलकि मैं बीस्ट बोई के पसनालिटी को भी टार्गेट कर रहा हूँ जी हाँ Beast Boy कैसे सबको हसाने में लगा पड़ता है यह आश्या में के काश उसे देख के कोई हस जाए लेकिन क्या होता है Disappointment और यह चीज हम भी कही न कही relate कर पाते हैं जैसे के मैंने आपको अभी वो example बताया तो इन चीजों से हम कितना relate कर पाते हैं Beast Boy के साथ और हम उसके lame jokes पे भी हस पड़ते हैं I hope तुम मेरी ये बा समझ पाए हो लेकिन अगर कुछ चंद लोग नहीं तो मैं और deep में जाके समझाने की कोशिश करता हूँ तो तुम Beast Boy का ये joke ले लो जहांपे सब brain को हरा देते हैं और Beast Boy ये कहता है तो क्या लगा कुछ फील हुआ थोड़ी हसी महसूस हुई हुई ना नहीं तो यही चीज है उसका जोक बिकार जरूर था लेकिन हम उसके जोक को समझ पाए और आज पास का फैमिलियर एटमोस्पीर देखकर हम रिलेट कर पाए और जिन लोगों को ये सीन पे अपने मन में हसीन नहीं आई इट्सो के हर चीज रिलेटेबल नहीं होती लेकिन ये वीडियो यही पे एंड नहीं होती मेरा अपजाटब यह नहीं था कि वो आज पास के वातावरन को महसूस कर लेता है उसे यह अनुबव हो चाहता है कि आज पास का इन्वार्मेंट नेगटिविटी से बरा हुआ है और वो जोक बार कर उसे को पॉस्टिविटी में बदलने की कुशिच करता है कई बार उसका यह प्लैन कामयाब भी होता है लेकिन कई बार या यून वड़ाइ मीन जब कोई महौल सीरियस होता है तब वो कोई फणी सी चीज करने लग जाता है ताकि कोई नेगटिव चीज ना हो वो आपने चारों तरफ एक पॉस्टिविटी और अवरा फैलाता है और यह एक साइकलोजिकल टैक्ट है कि अगर महौल ज़ादा सीरियस रहे तो नेगटिविटी सप्रेट होनी ही होनी है और फूलब नेगटिविटी सब को पॉस्टिविटी चाहिए और वही वीस्ट बोई करता है और आखिर में मैं एक चीज और बोलना चाहूंगा के सिर्फ बीस्ट बोई ही एक ऐसा करेक्टर है जो टीन ट सकते हो के भाई आखिर कितने हुए हैं तो या ही डोंट नेड एंडिंग लोप और मुझे इसका ये वाला मॉमेंट काफी अच्छा लगा जहां पर सभी टैटन गंट्रोल फ्रीक से लड़ते हैं और इन से भागने की कोशिश करते हैं कि नहीं हम को रियर वल्ट में जाना ह या बात है जी एक्टिंग की बादशाओ कसम से बहुत अची वीडियो बनाए ये सही जोकसा पाट है ये वीडियो से फेक फ़र्ण के लिए थी आई हो कि तुम लोगों को मजा आया होगा अगर मजा है तो यार लाइक कर तो इस वीडियो को एंड तुम लोग को बाकि ड्र हुआ